बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक्वेटिक टॉक्सिकोलॉजी के कोर्स में आज हम अफेक्ट ऑन Reproduction के बारे में पढ़ेंगे कि एक्वेटिक टॉक्सिकेंट हैं जो Reproduction पर किस तरह से अफेक्ट करते हैं। तो Reproduction है जो एक्वेटिक ऑर्गेनिज्म में कुछ एक्सेप्शंस के अलावा एक्सटर्नल है, यानी कि एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन होती है और डेवलपमेंट भी एक्सटर्नली ही होती है एम्ब्रियो की वाटर में। तो एक्वेटिक टॉक्सिकोलॉजी Reproduction के लिहाज से कुछ इस तरह से स्टडी की जाती है, या टॉक्सिकेंट जो हैं वो कुछ इस तरह से अफेक्ट करते हैं, जैसे कि रिप्रोडक्टिव हार्मोन साइकिल्स पर अफेक्ट करके Reproduction को डिस्टर्ब करते हैं, गोनेडल डेवलपमेंट और यॉक प्रोटीन फॉर्मेशन और अक्यूमुलेशन में विटेलोजेनिन और रिप्रोडक्टिव बिहेवियर्स को चेंज करके। इसके अलावा वाटर में फर्टिलाइजेशन के प्रोसेस को अफेक्ट करते हैं और एम्ब्रियो की डेवलपमेंट के दौरान भी अफेक्ट कर सकते हैं। तो डेवलपमेंटल टॉक्सिकोलॉजी और रिप्रोडक्टिव टॉक्सिकोलॉजी ये एक दूसरे से क्लोज कनेक्शन रखते हैं। टॉक्सिकेंट हैं जो ये रिप्रोडक्टिव हार्मोन्स, हर एक के बारे में हम डिटेल से यहाँ पर डिस्कस करेंगे, हर एक फैक्टर के बारे में आगे, जो कि हर एक की कुछ एग्जांपल भी मिल जाएंगी यहाँ पर। Toxicant effect on reproductive hormone become almost synonymous with endocrine disruption. बिल्कुल कुछ इसी तरह से हार्मोन के ऊपर ये अफेक्ट करते हैं जैसे कि एंडोक्राइन डिस्ट्रप्शन कर रहे हों। जैसे कि एंडोक्राइन डिसरप्शन है जो, एंडोक्राइन डिसरप्शन का मतलब ये है कि जो हार्मोन्स होते हैं एंडोक्राइन सिस्टम के बनाए गए, उनके अंदर ये इंटरफेयर करते हैं। स्पेशली रिप्रोडक्टिव हार्मोन्स में stress hormone cortisol, corticosterone, noradrenaline, osmotic hormones या ग्लूकोज बैलेंस रेगुलेटिंग हार्मोन्स हैं जो एल्डोस्टेरोन, ग्लूकागोन, इंसुलिन, इनके ऊपर भी अफेक्ट करते हैं ये। Feeding regulating hormones ghrelin, leptin, ओरेक्सिन ये डाइजेस्टिव सिस्टम से रिलेटेड हैं जो। थायराइड हार्मोन्स, थायरोक्सिन, ट्राईआयोडोथायरोनिन वगैरह को भी अफेक्ट करते हैं ये डिफरेंट केमिकल्स वर्टिब्रेट्स में, जबकि इनवर्टिब्रेट्स के अंदर मेटामॉर्फोसिस को कंट्रोल करने वाले, एक्सोस्केलेटन को बनाने वाले juvenile hormone, molting hormone, molting inhibiting hormone affect होते हैं केमिकल्स की वजह से। एंडोक्राइन डिसरप्टर्स जो कि रिप्रोडक्टिव सिस्टम को अफेक्ट कर रहे हैं, वो कुछ इस तरह से अफेक्ट कर सकते हैं। फर्स्टली वो अफेक्ट कर सकते हैं एगोनिस्ट के तौर पर, मतलब कि सेम रिजल्ट देंगे जैसा एक नॉर्मल हार्मोन दे रहा होगा। बाइंड कर लेंगे रिसेप्टर को, जैसे कि एस्ट्रोजन, एंड्रोजन रिसेप्टर्स हैं, और बिल्कुल हार्मोन इंड्यूस्ड अफेक्ट देंगे ये। एस्ट्रोजन एगोनिस्ट होता है डाइथाइल स्टिलबेस्ट्रोल, जो कि नेचुरल एस्ट्राडायोल एस्ट्राडायोल के लिए मिमिक्री शो करता है, यानी कि बिल्कुल सेम रिजल्ट देता है। तो एगोनिस्ट हैं जो सेम रिजल्ट देते हैं। पहले भी हम ये डेफिनेशंस डिस्कस कर चुके हैं एक लेक्चर में। सेकेंडली ये एंडोक्राइन डिसरप्टर जो हैं एंटागोनिस्ट भी हो सकते हैं। एंटागोनिस्ट असल हार्मोन को काम करने से रोकेंगे, ब्लॉक करेंगे, जैसे कि डीडीई जो कि डीडीटी का मेटाबोलाइट है, जो कि पेस्टिसाइड या इंसेक्टिसाइड के अंदर इस्तेमाल किया जाता है, एंड्रोजन रिसेप्टर के ऊपर बाइंड कर सकता है और नॉर्मल टेस्टोस्टेरोन के फंक्शन को रोक सकता है। थर्ड फंक्शन कुछ इस तरह से हो सकता है कि ये एंडोक्राइन डिसरप्टर हार्मोन सिंथेसिस को इंक्रीज़ कर दें, ओरिजिनल बॉडी का जो हार्मोन है, जैसे कि एरोमाटेज एक्टिवेटर्स हो सकते हैं, herbicide atrazine important endocrine disruptor है, एंजाइम की अमाउंट को वेरी करते हैं ये हार्मोन सिंथेसिस के लिए।
एरोमेटेज एंजाइम टेस्टोस्टेरोन और एस्ट्रोजन की कन्वर्जन के लिए इस्तेमाल होता है। बायोकेमिकल रिएक्शंस जो हैं एस्ट्राडायोल के और जितने भी ये टेस्टोस्टेरोन की कन्वर्जन के आप बायोकेमिस्ट्री के कोर्स में पढ़ चुके होंगे। तो एंजाइम है यहाँ पर, सिर्फ आपने याद रखना है कि एरोमाटेज एंजाइम है जो कि टेस्टोस्टेरोन और एस्ट्रोजन की कन्वर्जन, टेस्टोस्टेरोन से एस्ट्रोजन की कन्वर्जन करता है। स्टीरॉयड हार्मोन के तौर पर काम करता है मेटाबॉलिज्म के लिए, एस्ट्रोजन और testosterone. Fourth function enzyme synthesis को डिक्रीज करके कर सकता है। फिफ्थ है एंजाइम को ये एंजाइम की ब्रेक डाउन को एक्सेलरेट या स्लो डाउन भी कर सकता है। सिक्स्थ एंडोक्राइन डिसरप्टर ऑर्गेनिज्म जो कि फ़िलहाल किसी हार्मोन से सेंसिटिव नहीं है, लेकिन बाद में कम या ज़्यादा सेंसिटिविटी को ज़िंदगी में चेंज कर सकता है आने वाले वक्त में। तो enzyme embryonic development, later embryonic development पर भी अफेक्ट कर सकता है, टॉक्सिसिटी रिजल्ट हो सकता है उसका, और अफेक्ट करता है ये ट्रांसजनरेशनल, यानी कि अगली नस्ल में चेंजेस क्रिएट कर सकता है through changes in genome of germ cells. Germ cell में चेंजेस आएंगी, यानी कोई म्यूटेशंस आती हैं तो उन अगली नस्ल में चेंजेस का बायस बनेंगे। Methylation of DNA, histone modifications, ये तमाम प्रोसेसेस चेंज हो सकते हैं जो कि नॉर्मल डीएनए के लिए ज़रूरी हैं। एस्ट्रोजेनिसिटी को चेक करने के लिए बहुत सारे टेस्ट कंडक्ट करवाए जाते हैं, जिनमें से एक विटेलोजेनिन डिटर्मिनेशन भी है और दूसरा जो है मैस्कुलिनाइजेशन, यानी कि एंड्रोजन डिपेंडेंट इफेक्ट भी हो सकते हैं। तो ज़्यादातर स्टडीज़ एस्ट्रोजेनिसिटी से मुतल्लिक हैं, यानी कि आप ये कह सकते हैं कि एक्वेटिक इन्वायरमेंट जो है वो ज़्यादा एस्ट्रोजेनिक हो चुका है केमिकल्स की वजह से। एंड्रोजेनिक कंपोनेंट्स हैं जो वाटर में, वो ज़्यादा अफेक्ट, ज़्यादा डिटेक्ट नहीं हो पाते, क्योंकि उनको डिटेक्ट करने के लिए उनके जो बायोमार्कर्स होते हैं वो फाइंड करना बहुत मुश्किल है। तो बायोमार्कर्स पर एक अलग से लेक्चर होगा, उस पर एक अलग से वीडियो होगी जो कि कोर्स में इंक्लूड है। बायोमार्कर्स किसी टॉक्सिसिटी के इफ़ेक्ट को जानने के लिए कुछ फंक्शंस हैं बॉडी के अंदर जो चेंज होते हैं, जिससे हम अंदाज़ा लगाते हैं कि इसके ऊपर टॉक्सिक इफ़ेक्ट हो रहा है या नहीं हो रहा। सिंपल आप इतना कह सकते हैं फ़िलहाल। तो मेल के अंदर जो अफेक्ट हैं वो डिटेक्ट करना ज़्यादा मुश्किल हैं बनिस्बत फ़ीमेल में अफेक्ट्स के। तो इन्वायरमेंट इंसानों के लिए या जितने भी एक्वेटिक ऑर्गेनिजम्स हैं उनके लिए एस्ट्रोजेनिक बन चुका है। केमिकल्स जैसे कि organo chlorine, insecticide, dioxin, polychlorinated biphenyls, PCBs estrogenic हैं नेचर में, यानी कि इनका फंक्शन एस्ट्रोजेनिक है। Organic tin compound, tributyl tin, triphenyl tin, ये एंड्रोजेनिक हैं, मतलब कि मेल डेवलपमेंट की तरफ ये अफेक्ट करते हैं। रिप्रोडक्टिव हार्मोन ज़रूरी होते हैं डेवलपमेंट के लिए रिप्रोडक्टिव आर्गन्स की, सेक्स आर्गन्स की और सेक्स सेल्स की, यानी कि गैमीट्स की। तो अगर कोई टॉक्सिकेंट है वो डेवलपमेंट पर अफेक्ट करता है गैमीट की, तो वो चेंज कर रहा है नेक्स्ट जनरेशन में करेक्टर्स को। तो डायरेक्टली भी गैमीट की फॉर्मेशन को चेंज किया जा सकता है और इनडायरेक्टली भी हार्मोन साइकिल को कंट्रोल करके गैमीट फॉर्मेशन को चेंज किया जा सकता है। एस्ट्रोजेनिक केमिकल्स हैं जो वो रिड्यूस करते हैं मिल्ट प्रोडक्शन को। मिल्ट जो है ये फ़िश के अंदर सीमन के लिए वर्ड यूज़ किया गया है, वहाँ पर स्पर्म कंटेनिंग फ्लूइड के लिए। मिल्ट प्रोडक्शन कम हो जाएगी एस्ट्रोजेनिक केमिकल्स की वजह से, जो कि इसके हार्मोनल साइकिल में डिस्टरबेंस लेकर आते हैं।
सेल्स जो हैं वो बिगर हैं स्पर्म से और इनके अंदर जो यॉक प्रोटीन होती है वो एम्ब्रियो के लिए ज़रूरी है। जब तक वो बाहर से खुराक खाने के लायक नहीं होते एम्ब्रियो विटिलोजेनिन से ही, यॉक प्रोटीन से ही खुराक हासिल कर रहे होते हैं। लीवर के अंदर प्रोड्यूस होती है विटिलोजेनिन फ़िश में और फैट बॉडीज़ में प्रोड्यूस होती है इन्वर्टिब्रेट्स में, जो कि आप पहले एंटोमोलॉजी के कोर्स में पढ़ चुके होंगे विटिलोजेनिन का नाम, तो वो प्रोडक्शन होती है उनकी फैट बॉडीज़ में। विटिलोजेनिन जीन ट्रांसक्रिप्शन कंट्रोल होती है फीमेल हार्मोन्स के ज़रिए। अगर फीमेल हार्मोन्स यानी एस्ट्रोजेंस किसी अफेक्ट में हैं, ज़्यादा हैं, तो हम डिटेक्ट कर सकते हैं कि विटिलोजेनिन आरएनए मौजूद है या नहीं है। मतलब हम इतना कह सकते हैं कि विटिलोजेनिन जीन की ट्रांसक्रिप्शन के लिए फीमेल हार्मोन इंड्यूसर हैं या एक्टिवेटर हैं। अगर सेल के अंदर ये विटिलोजेनिन का जीन का मैसेंजर आरएनए पाया जाता है तो मतलब ये इस बात की इंडिकेशन कर रहा है कि इसको एस्ट्रोजेनिक केमिकल मिला है। तो इसके लिए ज़्यादा मिकदार से हम मैसेंजर आरएनए की ज़्यादा मिकदार से आइडेंटिफाई करेंगे, वरना नॉर्मल तो विटिलोजेनिन बनता ही है, अपेयर होता है। लेकिन वो अगर किसी ऐसे टाइम पर है विटिलोजेनिन जो उसका सीज़न नहीं था ऐसा, तब भी एक्सपोजर के की इंडिकेशन है। एक्वेटिक एनिमल्स गैमीट पानी के अंदर फैलाते हैं, जिसमें स्पर्म है जो फर्टिलाइज करता है एग को। तो इसके लिए ज़रूरी है कि स्पर्म स्विम करता हुआ एग की तरफ जाए। तो जो मिल्ट होता है फिश का, जो सीमन है, सीमन लाइक सब्सटेंस है जो, उसके अंदर स्पर्म स्टार्टिंग में एक्टिवेटेड नहीं होते। जब ये हाइपर या हाइपोटोनिक में इन्वायरमेंट में आते हैं तो ये एक्टिवेट हो जाते हैं। इसके अंदर मीडियम में सैलिनिटी का जो चेंज है, साल्ट का जो चेंज है, वो मोटिलिटी क्रिएट करता है, यानी कि मूवमेंट क्रिएट करता है स्पर्म में। तो आयन की जो मूवमेंट है मेम्ब्रेन के अंदर वो ज़रूरी होगी मोटिलिटी के सिग्नल के लिए।
मोटिलिटी शॉर्ट ड्यूरेशन के लिए हो सकती है, लेस देन अ मिनट भी, और ये ड्यूरेशन डिपेंड करता है इसके अंदर अवेलेबल एनर्जी पर। अगर स्पर्म के अंदर जो माइटोकॉन्ड्रिया हैं वो ज़्यादा एनर्जी प्रोड्यूस कर रहे हैं तो मोटिलिटी ज़्यादा देर के लिए हो सकती है। तो केमिकल्स जो मोटिलिटी पर अफेक्ट करेंगे वो इनडायरेक्टली फर्टिलाइजेशन पर भी अफेक्ट कर रहे हैं। एनर्जी प्रोडक्शन पर अफेक्ट करने वाले जो केमिकल्स हैं, यानी मोबिलिटी पर जो अफेक्ट कर रहे हैं, क्योंकि मोबिलिटी डायरेक्टली है मेटाबॉलिज्म के साथ, एनर्जी प्रोडक्शन के साथ। ट्राईब्यूटाइल टिन स्पर्म मोटिलिटी को डिक्रीज़ करता है क्योंकि ये माइटोकॉन्ड्रियल एनर्जी प्रोडक्शन को डिक्रीज़ करता है। आयन बैलेंस मेम्ब्रेन में स्पर्म फंक्शन को भी अफेक्ट करती है क्योंकि जो मेटल आयंस हैं, जो मेटल्स हैं, वो स्पर्मेटोजोन की मोटिलिटी और उसके फंक्शन के लिए ज़रूरी हैं। इसके अलावा मेम्ब्रेन के दरमियान जो ट्रांसपोर्ट मैकेनिज़्म है, सिग्नलिंग है, वो रिक्वायर्ड होती है इन्वायरमेंट में मौजूद आयंस से। इसके अलावा इंटरनली जो सिग्नलिंग होती है, आप इससे भी पहले फिजियोलॉजी के कोर्स में पढ़ चुके हैं, C M P mediated pathway, second messenger pathway जो था, सेल के अंदर मैसेंजर्स होते हैं जो, उन पर भी डिपेंड करता है मोटिलिटी का। मेटल इन्फ्लक्स स्पर्मेटोजोआ के अंदर डीएनए की इंटीग्रिटी को भी अफेक्ट कर सकता है, यानी कि मेटल आयंस जो हैं ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस भी दे सकते हैं। ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस पर अलग से एक वीडियो होगी, तो ऑक्सीडेशन भी कर सकते हैं ये अंदर। एस्ट्रोजेनिक कंपाउंड स्पर्म फंक्शन पर मिल्ट प्रोडक्शन के बाद अफेक्ट नहीं करते, ये सिर्फ मिल्ट प्रोडक्शन पर अफेक्ट करते हैं। मिल्ट प्रोडक्शन कम हो जाती है एस्ट्रोजेनिक कंपाउंड से, लेकिन स्पर्म के फंक्शन पर ये अफेक्ट नहीं करते, यानी कि इसकी मोटिलिटी पर। फर्टिलाइजेशन में फिर मज़ीद केमिकल्स अफेक्ट कर सकते हैं। अगर स्पर्म एग तक पहुंच गया है तो उसके बाद भी स्पर्म की जो एक्टिवेशन है एक्रोसोम से, वो भी अफेक्ट हो सकती है। स्पर्मेटोजोन के अंदर हैप्लाइड जीनोम है, वो एंटर करना है इसने एग में, और half chromosome haploid haploid add होकर एग डिप्लॉयड बन जाएगा। तो स्पर्म की एक्टिवेशन इस पेनिट्रेशन के लिए ज़रूरी है, एग के अंदर इंटर होने के लिए ये क्रोमोसोम्स या न्यूक्लियस।
बहुत सारे टॉक्सिकेंट हैं या डिटर्जेंट हैं जो मेम्ब्रेन को डिज़ोल्व कर लेते हैं, क्योंकि आपको पता है डिटर्जेंट जो है वो पोलर और नॉन पोलर दोनों रीजन रखता है अपने अंदर। तो मेम्ब्रेन के अंदर भी जो फास्फोलिपिड्स होते हैं वो पोलर और नॉन पोलर यानी एम्फीपैथिक हैं, दोनों ही रीजन रखते हैं। तो मेम्ब्रेन जैसे ही डिज़ोल्व होगी तो फर्टिलाइजेशन का प्रोसेस अफेक्ट होगा, फर्टिलाइजेशन नहीं कर पाएगा स्पर्म। स्पर्म के अंदर जो एंजाइम्स थे वो पहले ही एग से दूर ही रिलीज़ हो चुके होंगे इस डिज़ोल्व होने की वजह से, तो स्पर्म पेनिट्रेट नहीं कर सकेगा या स्पर्मेटोजोआ जो है पेनिट्रेट नहीं कर सकेगा। तो ये कुछ टॉक्सिकेंट्स थे और डेवलपमेंट Reproduction पर स्पेशली ये कुछ अफेक्ट्स थे कि कौन कौन से लेवल पर Reproduction के टॉक्सिकेंट जो हैं अफेक्ट कर सकते हैं।